मेरे प्यारे बच्चियों किवे हो तुसी सारे सब कुछ ठीकते है ना बच्चियों आज मैं तुह हाड़े लेई एक अजे ही कहानी लेके आई हां जिसनों सुनना ते समझना तो हाड़े लेई बड़ा ज़रूरी है बच्चियों तुसी चाहे स्कूल चाहो पार्क चाहो आफदे कार चाहो जित्थे भी असी रहने हां सानों अपने दोस्ता नाल अपने परिवार नाल हमेशा इक होके रहना चाहिदा है क्योंकि एकता विच बहुत ताकत हुंदी है जो लोग इक होके नहीं रह दे जा फिर जो किसी दी कही सुनिच आके अपने ताकत नू तोड़ दे हन और जीवन विच बहुत पच्चताओं दे हन चलो मैं एह गल तुहानू इस कहाणी दे रही समझों दी हां पहुत समय पहला दी गल है एक जंगल विच तिन बैल रहा कर दे सं तिन ने आपस विच बहुत वदिया दोस्त भी सं ओ का चरणले इक ट्थे जंगल विच जान दे हुंदे सं जिस जंगल विच एह तिन बल्द जान दे सं ओ थे एक खौफ़नाक शेर भी रहन दा सी शेर कई दिना तो इनना तिनना बल्दाटे नजर रखरे हा सी ओ इनना तिनना सारेयान नू मार के खा जाना चहुंदा सी उसने कई वार बल्दाते हमले वी किते, पर बल्दा दी आपसी दोस्ती कारण ओकदे वी ओनानो नुखसा नहीं पोँचा सक्या क्योंकि जदों वी शेर ने उन्नाते हमला किता, तिन्ने बल्द एक त्री कोण बना के अपनी तिखे सिंगा नाल अपनी जान दी रख्या करते सी तिन्ना बल्दाने मिलके शेर नू कई वार पजाया, पर शेर वी बहुत जिद्धी सी ओ तिन्ना नू खा जाना चोंदा सी शेर समझ गया कि जिन्ना चिर एक तिन्ने इकठे रैन गे उन्ना नू मारे आ नहीं जा सकदा इसलिए उसने एक दिन एक तिन्ना नू वक करन दी चाल बनाई शेर ने बल्दानू वक करन लई जंगल विच अफवाहा फेला दिती शक पैदा हो गया कि आखर एक कौन है जो सनु तोखा दे रहा है एक दिन इस गल नू लेके तिनना बल्दा विच लड़ाई हो गई शेर दी रची साजिश सफल हो गई हुन तिनने बल्द अलग-अलग रहन लगए ओना दी दोस्ती भी तुट गई हुन ओ वख हो गए अते जंगल विच अलग-अलग होके चरण लग गए बस शेर नू एसे ही मोके दी वड़ीक सी एक दिन शेर ने तिन बल्दा विच चो इक उत्ते हमला कर दिता इकल्ला होन कारण बल्द शेर दा मुकावला ना कर सक्या ते शेर ने उसनो मार दिता कुछ दिना बाद शेर ने दुज्जे बल्द देवी हमला कर दिता अते उसनो वी मार के खा लेया हुन सिर्फ एक बल्द बचया सी ओ समझ गया कि शेर हुन उसनो वी मार देवेगा उस दे बचन दी हुन कोई उमीद नहीं सी ओह इकल्ला शेर दा सामना नहीं कर सक्दा सी एक दिन जदो ओह जंगल विच चरण गया ता शेर ने उसनू वी अपना शिकार बना लेया शेर ती यह चाल पूरी तरा सफल रही अते उसने तिनना बल्दा दी दोस्ती तोड़के उना नू अपना शिकार बना के खा लेया तिनने बल्द आपस विच लड़के अलग होए ति अपनी जान वी गुवा बठे ता बच्चियो किवे दि लगी ये कहाणी? एवी दस्सो कि ये कहाणी सानू की सिखाउंदी है? बच्चियो एक हाणी सानू सिखाउंदी है कि एकता विच बहुत ही ताकत है सानू हमेशा इक होके रहना चाहिदा है चाहे हो परिवार होवे चांद दोस्त एकता दी ताकत नाल असी वड़ी तो वड़ी मुसीबत दावी समना कर सकदेया पर अपनेया तो वख होके अपने प्यारया नाल लड़के ओना नाल अलग होके असी जिंदगी दी कोई जंग नहीं चित सकदे इसलेए हमेशा एक जुट होके रहो ताम बच्चियो उनमे चल दी हाँ तो हानू फेर मिलांगी एक होर मजेदार कहाणी दे नाल प्रूप्ट प्रूप्ट लड़के अपने चल प्रूप्ट लड़के अपने युट होगे चल दी दे नाल